गरियाबंद जिले में कलेक्टर कार्यालय परिसर के कलेक्ट्रेट सभा कक्ष में गरियाबंद जल उपयोगिता समिति की एक बैठक आयोजित की गई। बता दें कि इस बैठक में कलेक्टर दीपक अग्रवाल के साथ राजिम विधायक रोहित साहू और बिंद्रा नवागढ़ विधायक जनकलाल ध्रुव मुख्य रूप से उपस्थित रहे। वहीं इस बैठक में राजिम विधायक रोहित साहू ने मांग रखते हुए कहा कि राजिम, फिंगेश्वर, पांडुका, कोपरा क्षेत्र के किसानों को रबी फसल के लिए पानी की काफी दिक्कतें आ रही है, जिसके लिए सिका शेर से पानी छोड़ा जाए, जिस पर सर्वसम्मति से फैसला किया गया है कि जिले के बहत्तर पंचायतों के 9000 एकड़ खेतों को रबी फसल हेतु सिंचित किया जाएगा। इसके लिए बृहद और लघु सिंचाई बांधों से पानी छोड़ा जाएगा।
किसानों को पानी देने के बाद आज निर्णय लिए हैं रबी फसल के लिए हमारे जो जलाशय है सीकासेर बांध और छोटा छोटा और जो बांध है वहाँ से रबी फसल के लिए पानी देने का निर्णय आज हुआ है। जो लगभग बयालीस ग्राम पंचायतें हैं, जिसके अंतर्गत लगभग सात हजार एकड़ में पानी देने का आज निर्णय हुआ है और आवश्यकता अनुसार जहाँ जरूरत है, जहाँ रबी फसल पानी देने की आवश्यकता है, वहीं दे रहे हैं।
समिति में आज जो चर्चा चली उस पर बात रखें। आने वाले समय में उसमें सुधार करने की बात की है और जो जो अधूरा काम रह गया है, जो हमारे बिंद्रा नवागढ़ विधानसभा का ये पैरी घूमर का नहर बचा हुआ है, उसका अधूरा काम गरियाबंद से गुजर करके यहाँ पे पारागांव तरफ जाती है, उस पर बात चली तो निश्चित रूप से आने वाले समय में उसका लाभ मिलेगा, ऐसा वहाँ पे बात आई है और उस पर वर्तमान जो समय है उसमें पूरा करेंगे करके।
जिसमें जल उपयोगिता समिति ने निर्णय लिया है कि जो बृहद जलाशय उनसे बयालीस ग्राम पंचायतों को लगभग सात हजार एकड़ में और लघु जलाशयों से जो है अट्ठाईस ग्राम पंचायतों में लगभग दो हजार एकड़ में, दो हजार हेक्टेयर, दो हजार एकड़ में जो है सिंचाई के लिए जल प्रदाय की जाने संबंधी कार्रवाई की जा रही है।